जैसे ही दोनों पार्टनर्स का मिलन होता है तो उसके बाद सीमन के अंदर से मिलियंस में स्पर्म्स जो हैं वो दौड़ते हैं, जो मदर के एग की तरफ जो अभी ओवरी के अंदर या ओवरी से निकला ही होता है। और इनमें से ऐसी दौड़ होती है स्पर्म्स के अंदर कि मैं पहले पहुंच जाऊं, और कोई एक ही कामयाब होता है उस अंडे के अंदर जाने के लिए। और जैसे ही कोई एक स्पर्म अंडे के अंदर चला जाता है, अब ये स्पर्म जो है वो जाइगोट में बदल जाता है और इसमें मल्टीप्लिकेशंस होते हैं और उसके बाद ये एम्ब्रियो में बदल जाता है, भ्रूण में बदल जाता है और यहाँ से शुरू हो जाती है प्रेगनेंसी की शुरुआत। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि वीक ऑन वीक किस तरीके से ये भ्रूण या एम्ब्रियो में ग्रोथ होती है, कैसे बच्चे के अंदर ग्रोथ होती है और डिलीवर होने के समय तक कौन-कौन से ऑर्गन्स कब कब और किस किस हफ्ते में बनते हैं। तो पहले से चौथे हफ्ते में जो सबसे पहला काम होता है वो होता है कि सबसे पहले प्लेसेंटा बनता है। प्लेसेंटा एक कुछ चपटा गोलाकार एक स्ट्रक्चर होता है जो न्यूट्रिशन है, जो खाने पीने की जो ज़रूरत है बच्चे की वो पूरा कराता है। ये माँ से न्यूट्रिशंस लेता है और बच्चे को सप्लाई करता है और इसी से जो बच्चे की अम्बिलिकल कॉर्ड है इसी से जुड़ी होती है और जब तक बच्चा डिलीवर नहीं होता है इसी के थ्रू उसका जो न्यूट्रिशन है या जो उसको ज़रूरी चीज़ें चाहिए, या जो ब्लड जो मूव करता है वो इसी के थ्रू सारी चीज़ें जाती हैं बच्चे की तरफ। पाँचवें से आठवें हफ्ते के बीच जो है वो सबसे पहले ब्रेन डेवलप होना शुरू होता है बच्चे का और उसके बाद जो है वो नर्वस सिस्टम डेवलप होना शुरू होता है और इसी समय पे जो बच्चे के जो आ, ये पता हो जाता है कि ये मेल है या फीमेल है, यानी कि सेक्स ऑर्गन्स जो है वो डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। नौ से बारह हफ्ते के बीच जो है बच्चे के फिंगर नेल्स, टो नेल्स या सेंस ऑर्गन्स जो है वो वो बनना शुरू हो जाते हैं और इसी समय पे जो है वो बोन्स बनना शुरू हो जाती हैं। उससे पहले बच्चा सिंपल मांस जैसा होता है और यहाँ पे जब बोन बनती है फिर वो स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाती है। यहाँ तक कि जो बच्चा अपना जो हेड है उसको होल्ड करने लगता है। तेरह से सोलह हफ्ते के बीच में बच्चे के बाल आना शुरू हो जाते हैं, नेक डेवलप हो जाती है, रिस्ट, एंकल ये फॉर्म होना शुरू हो जाते हैं और आंखें भी तेरह से सोलह हफ्ते के बीच में ही बच्चे की डेवलप होना शुरू होती है। इसके साथ साथ ही बच्चे के टिश्यूज़ एंड मसल्स डेवलप होना शुरू हो जाते हैं और बच्चा ग्रो करने लगता है। और इसी समय माता जो है बच्चे की मूवमेंट्स को भी फील करना शुरू कर देती है। सत्रह से बीस हफ्ते के बीच में बच्चे का साइज़ डबल हो जाता है और बच्चा जो है वो स्ट्रेचिंग शुरू कर देता है, यहाँ तक कि किकिंग भी शुरू कर देता है। इसी समय पे बच्चे के जो लंग्स हैं वो डेवलप होना शुरू होते हैं और जो स्किन का कलर है वो रेडिश कलर का होने लगता है। इक्कीस से चौबीस हफ्ते के बीच बच्चे की आंखें पूरी तरीके से डेवलप हो जाती हैं, यहाँ तक कि बच्चा ब्लिंक भी करना शुरू कर देता है। और इस स्टेज तक आते आते जो बच्चे की लंबाई है वो करीब बारह इंच तक हो जाती है। पच्चीस से अट्ठाईस हफ्ते के बीच बच्चा और ग्रो करता है और जो बच्चे की लेंथ है वो करीब पंद्रह इंच तक हो जाती है। बच्चा अपने आप को स्टेबलाइज करने लगता है और वो बाहर का जो एनवायरनमेंट है उसका भी उसको पता लगने लगता है। अगर माता खुश होती है तो उसको अच्छा लगता है और माता को कोई दुख या तकलीफ़ या पेन होता है तो बच्चा भी उसको महसूस करने लगता है। उनतीस से बत्तीसवें हफ्ते में बच्चे की हार्ट बीट आप सुन सकते हैं। अगर माँ के एब्डोमेन पे आप कान लगा के सुनेंगे तो आपको बच्चे की हार्ट बीट भी सुनाई देने लगेगी और बच्चा यहाँ पे किक भी करना शुरू कर देता है। इस समय पे बच्चा अपने हैंड की मूवमेंट शुरू कर देता है और इवन अपने थंब को सक भी करने लगता है। बत्तीसवें हफ्ते तक आते आते बच्चे का जो वज़न है वो करीब तेरह सौ से साढ़े तेरह सौ ग्राम के आसपास हो जाता है। तैंतीस से छत्तीसवें हफ्ते के बीच करीब बच्चे का जो लेंथ है वो 19 इंच तक हो जाता है और बच्चा अब और तेज़ी से ग्रो करता है, बच्चे का वज़न बढ़ने लगता है। इस समय पे बच्चा बिल्कुल ऐसे न्यू बॉर्न बॉबी की तरह से एक्ट करता है। जब वो सोता है तो आंखें बंद करता है और जब जागता है तो आंखें खुली रखता है। और इस समय तक जो बच्चे का वज़न है वो करीब दो से सवा दो किलो के आसपास हो जाता है। सैंतीस से चालीस हफ्ते के बीच बच्चा पूरी तरीके से ग्रो कर चुका होता है और बच्चा जो फ्लूइड होता है, एमनियोटिक फ्लूइड, उसके अंदर तैर रखता होता है और अपनी पोजीशन ऐसे रखता है कि सर उसका नीचे की तरफ हो जाता है। यही नॉर्मल पोजीशन है और इसी हालत में नॉर्मल डिलीवरी होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। और अगर बच्चे का सर नीचे नहीं है तो ये फिर एबनॉर्मल पोजीशन मानी जाती है और इसके कारण सिजेरियन सेक्शन सर्जरी कराने की ज़रूरत भी पड़ती है। तो जब सर नीचे होता है तो बच्चे का जो सर है वो बर्थ कैनाल में आने लगता है और जैसे ही बर्थ कैनाल में इसकी मूवमेंट होती है माँ को फिर यहाँ पे लेबर पेन शुरू होते हैं और इस तरीके से डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। मुझे उम्मीद आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वाकई आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.